दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Advance Tax से रिलेटेड जितने भी प्रोविजंस हैं उन सब के बारे में। Advance Tax kya hota hai, किस किस को Advance Tax भरना होता है, कब Advance Tax भरना होता है, कितना भरना होता है, और अगर आपने Advance Tax अपना पे नहीं किया तो आपके ऊपर क्या-क्या पेनल्टीज लग सकती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं banking Baba यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज के इस video को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं Advance Tax kya hota hai. तो सपोज ये जो करंट financial year चल रहा है, 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 तक जो करंट financial year चलेगा, उसके अंदर आप जितना भी पैसा कमाते हैं उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो गवर्नमेंट को आपको अपनी Income Tax रिटर्न में देनी होती है, जो कि आपकी अगले साल जाएगी। यानी कि इस साल की Income Tax रिटर्न आपकी जाएगी 31 मार्च 2022 के बाद में। अब गवर्नमेंट क्या बोलती है, आप आईटीआर बाद में फाइल करोगे, लेकिन आपने पैसा तो इस साल में कमाया है, तो आपका इस साल में जो टैक्स बना है वो आपको इसी साल में पे करना पड़ेगा, अगर आपका एक टैक्स जो है सर्टेन लिमिट से ज़्यादा होता है। तो अगर आपका टैक्स उस लिमिट से ज़्यादा होता है तो आपको आईटीआर तो बाद में फाइल करनी है, लेकिन जो टैक्स है वो आपको इसी साल में पे करना पड़ेगा, और इस साल का जो टैक्स है वो आप इसी साल में पे करेंगे, तो उसको बोला जाता है Advance Tax. देखिए, सैलरीड एम्प्लॉय के लिए क्या होता है, उसकी जो कंपनी उसको सैलरी पे करती है उसमें से ही उसका टैक्स काट लिया जाता है, यानी कि टीडीएस काट लिया जाता है, और वो गवर्नमेंट को जमा करा दिया जाता है। अब गवर्नमेंट के पास उस सैलरीड एम्प्लॉय का टैक्स ऑलरेडी पहुंच चुका है, तो उसको Advance Tax जमा कराने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जो बिना सैलरी वाले लोग होते हैं उनके पास ऐसा कोई टीडीएस का रूल नहीं होता है। अगर होता भी है तो वो 1 या 2% बहुत ही कम टीडीएस होता है, तो उसको अपना सेल्फ असेसमेंट करना होता है, हिसाब लगाना होता है उसका कितना टैक्स बनेगा, उस बेसिस पर उसको Advance Tax पे करना होता है। अब बात आती है किस किस को Advance Tax पे करना होता है। तो सभी टैक्स पेयर जिसकी एस्टिमेटेड टैक्स liability दस हजार रुपए से ज्यादा होती है उसको Advance Tax पे करना होता है। अब देखिए, कोई पर्सन सैलरी के साथ साथ और भी कहीं से इनकम कमा रहा है और उसकी सैलरी में से तो टीडीएस कट जाएगा, लेकिन जो अदर इनकम है उसमें से टीडीएस नहीं कटेगा और वहां से उसको सेल्फ असेसमेंट करना पड़ेगा। अगर टैक्स liability बनती है तो उसको Advance Tax खुद से पे करना पड़ेगा। अगर कोई सीनियर सिटीजन है, उसकी कोई बिजनेस से इनकम नहीं होती है तो उसको Advance Tax पे करने की जरूरत नहीं है। अगर सीनियर सिटीजन कोई बिजनेस से पैसा कमाता है तो उसको भी Advance Tax पे करने की जरूरत है, अगर उसकी एस्टिमेटेड टैक्स liability दस हजार रुपए से ज्यादा हो जाती है तो। अब बात आती है कब और कितना Advance Tax आपको पे करना पड़ेगा। तो Income Tax डिपार्टमेंट बोलता है आपको एस्टिमेटेड टैक्स liability निकालनी पड़ेगी, यानी कि आपको अंदाजा लगाना पड़ेगा आपका इस साल में कितना इनकम होएगा, कितना प्रॉफिट होएगा और उसके ऊपर कितना टैक्स बनेगा। और जितना भी आपका टैक्स बनता है अगर वो दस हजार रुपए से ज्यादा है तो आपको 100% टैक्स जो है वो Advance Tax के रूप में पे करना पड़ेगा, यानी कि जिस साल में आपने पैसा कमाया उसी साल में आपको पे करना पड़ेगा। अब देखिए 1 अप्रैल से financial year start होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 1 अप्रैल को ही 100% Advance Tax जमा करा देना है। आपको Advance Tax जो है वो 4 इंस्टॉलमेंट में जमा कराना होता है, यानी कि 15 जून को आपकी पहली इंस्टॉलमेंट आती है जहां पर आपको 15% Advance Tax जमा करा देना है। दूसरी इंस्टॉलमेंट आती है 15 सितंबर की, तीसरी आती है 15 दिसंबर की और लास्ट जो आती है वो आती है 15 मार्च की। पहली इंस्टॉलमेंट में आपका 15% Advance Tax जमा हो जाना चाहिए, दूसरी में 45% और तीसरी में 75% और चौथी इंस्टॉलमेंट तक आपका 100% Advance Tax जमा हो जाना चाहिए, यानी कि 15 मार्च तक आपका 100% Advance Tax जमा हो जाना चाहिए। अब सपोज आपने बिजनेस स्टार्ट किया, आपको लगा आपका 1 लाख रुपए टैक्स अमाउंट बनेगा, तो आपको 15 जून तक 15,000 रुपए जमा करवा देना है। दूसरी इंस्टॉलमेंट आती है 15 सितंबर की, तो वहां तक आपको 45,000 जमा करा देना है, जिसमें से आपने 15,000 ऑलरेडी जमा करा दिए, तो आपको 30,000 और एक्स्ट्रा जमा कराने पड़ेंगे। अब क्या होता है, 15 दिसंबर की जो इंस्टॉलमेंट आती है उससे पहले आपको क्या लगता है, आपकी जो टैक्स liability है वो 1 लाख की जगह 2 लाख हो जाएगी। वहां पर बीच में चेंज हो सकती है, ऐसा तो है नहीं कि अपन को फिक्स रहेगा, जो बिजनेस है उसी लाइन से चलेगा, ग्रो भी हो सकता है। अगर बिजनेस ग्रो हो गया और Advance Tax आपको 75% जमा कराना है, अब आपको लगता है 2 लाख की आपकी टैक्स liability बनेगी, तो 2 लाख का 75% यानी कि आपको 1.5 लाख रुपए जमा करा देना है, जिसमें से 45,000 आप ऑलरेडी जमा करा चुके हैं, तो आपको 1,05,000 और जमा कराना पड़ेगा। और बाकी की जो 100% 2 लाख होती है, यानी कि आपने 1.5 लाख रुपए जमा करा दिया, यानी कि 15 मार्च तक आपको 2 लाख पूरा करना पड़ेगा, जो कि बचता है 50,000 रुपए, तो आप वो जमा करा देंगे। अगर वहां पर भी कुछ चेंज हो जाता है, आपका कम ज्यादा होता है, जितना आपको लगता है उतना आपको जमा करवा देना है। अब देखिए, अगर आप एक स्मॉल बिजनेसमैन या प्रोफेशनल हैं और आप सेक्शन 44 एडी और सेक्शन 44 एडीए में आते हैं और अपना प्रिजम्पटिव इनकम के बेसिस पर आईटीआर फाइल करते हैं, यानी कि अगर आप एक स्मॉल बिजनेसमैन हैं तो अपनी 6 या 8% वाली इनकम डिक्लेयर करते हैं, और अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो आप अपनी 50% इनकम डिक्लेयर करते हैं, जितना भी आप पैसा रिसीव करते हैं उसका। अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं तो आपको 4 इंस्टॉलमेंट में पैसा जमा कराने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट बोलती है आपको 15 मार्च तक अपना 100% Advance Tax पे कर देना है, यानी कि जिस साल का पैसा है उसी साल में पे करना है, यानी कि 31 मार्च को साल खत्म होएगा तो उससे 15 दिन पहले यानी कि 15 मार्च तक आपको अपना Advance Tax पे कर देना है। और वहां तक आपका एस्टिमेटेड टैक्स liability ऑलरेडी निकल गया होगा, क्योंकि 11 महीने में आपने जो कमाया है उस बेसिस पर आप 12 महीने का एवरेज निकाल सकते हैं। और अगर आपका 10,000 रुपए के अंदर अंदर टैक्स बनता है तो आपको Advance Tax पे करने की जरूरत ही नहीं है। अब बात करते हैं अगर आपने Advance Tax पे ही नहीं किया या फिर जितना Advance Tax होना चाहिए था उतना ना पे करके आपने कुछ अमाउंट कम पे किया है तो क्या होगा। कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, जितना अमाउंट आपने कम पे किया है या अमाउंट पे नहीं किया Advance Tax के रूप में, उसके ऊपर आपको 1% पर मंथ के बेसिस पर इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। और इसमें भी आपको कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। जब भी आप अपनी Income Tax रिटर्न फाइल करते हैं वहां पर वो सिस्टम जो है पोर्टल वो ऑटोमेटिकली आपकी कैलकुलेशन निकाल लेगा, जितना आपका इंटरेस्ट अमाउंट बनेगा वो वहां पर ऑटोमेटिक आपको डिस्प्ले हो जाएगा, आपको खुद से कुछ कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा। अगर आप अपनी आईटीआर फाइल करते हैं, आपने Advance Tax पे कर रखा है और आपकी टैक्स लाइबिलिटी दस हज़ार से कम आती है तो वहां पर वो एडजस्ट हो जाएगा, और अगर आपने जो भी Advance Tax ज़्यादा पे कर दिया, आप आईटीआर फाइल करेंगे तो आपको रिफंड वो वापस मिल जाता है। तो इस एक परसेंट पर मंथ के इंटरेस्ट से बचने के लिए और एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते आपको Advance Tax जरूर पे करना चाहिए अगर आपकी टैक्स लाइबिलिटी दस हज़ार रुपये से ज़्यादा होती है। तो आज के इस video में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये video पसंद आई होगी। अगर ये video पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।